हेलो फ्रेंड्स, मैं CA Puneet Jain आपका स्वागत करता हूं आपके अपने यूट्यूब चैनल पर। दोस्तों आज की video में यहाँ पर हम डिस्कस करने वाले हैं Gift के केस में कितना आपको टैक्स देना है, Gift की टैक्सेबिलिटी क्या है और कितना Gift जो है एग्जेम्प्ट होता है, आप कितना Gift जो है किस तरीके से प्रोवाइड कर सकते हैं, मूवेबल इमूवेबल प्रॉपर्टी सब कुछ यहाँ पर कवर करने वाले हैं। video पूरा एंड तक देखिएगा, शॉर्ट में आज का video रहेगा। सबसे पहले आप ये समझिएगा कि Gift क्या है, Income Tax में क्या डेफिनेशन दी गई है, उसके बाद ही आप यहाँ पर जो Gift की ट्रांजेक्शन है वो आराम से कर सकते हैं और इससे आप अपने Income Tax को भी सेव कर सकते हैं। लेकिन मैं एक चीज यहाँ पर कंफर्म कर देता हूँ, प्रॉपर्टी मूवेबल हो या इमूवेबल हो, आपको दोनों के लिए जो है डॉक्यूमेंटेशन तैयार करके रखना है। ऐसा नहीं है कि आप कोई भी एक्टिविटी कर लेंगे, कल को अगर आपके पास नोटिस आ जाता है तो जो रिसिपिएंट है उसकी लाइबिलिटी होती है कि वो ये चीज प्रूफ करेगा कि ये इनकम नहीं है। अगर वो इनकम कंसिडर हो गई तो फिर उसके बाद जो है आपके ऊपर टैक्स भी लगेगा और उसके साथ साथ इंटरेस्ट पेनल्टी भी एप्लीकेबल हो जाएंगी। तो सबसे बेटर तरीका है जो डॉक्यूमेंटेशन यहाँ पर मैं बताने वाला हूँ वो भी आप रखें। दूसरा, वो कौन कौन से Relative है जो यहाँ पर कवर होने वाले हैं जिससे आप Gift ले सकते हैं दे सकते हैं, वो सब कुछ यहाँ पर कवर करेंगे। सबसे पहले यहाँ पर बात करें तो Income Tax के अकॉर्डिंग जो है वो Gift में दोनों टाइप की प्रॉपर्टीज कवर होती है, मूवेबल भी और इमूवेबल भी। मूवेबल में जैसे हम बात करेंगे तो यहाँ पर जो है आपके पास share, security, jewellery, archaeological collections, drawings, painting etc, जो भी मूवेबल टाइप की प्रॉपर्टीज होती हैं सब कुछ यहाँ पर कवर है। इसके अलावा जो Money है, Money में कैश, चेक, ड्राफ्ट सब कुछ यहाँ पर कवर्ड है। आप अगर रिसीव करते हैं as a receiver without consideration या फिर इनएडिक्वेट कंसिडरेशन। कंसिडरेशन का मतलब यहाँ पर यह है कि सपोज कीजिए आपने किसी को कोई चीज दी, ठीक है, आपने किसी को फॉर एग्जांपल कोई गाड़ी दी और उसके बदले में आपने उससे कुछ नहीं लिया, ना कि ना ही कैश में लिया और ना ही काइंड में लिया, ठीक है, तो वो चीज यहाँ पर कवर हो गई। या फिर अगर आपने उनको गाड़ी Gift की या कार Gift की और बदले में आपने उनसे एक मोटर बाइक ले ली, तो वो इनएडिक्वेट में कवर हो जाएगा कि आपने ज्यादा वैल्यू की चीज उनको दी है और बदले में उनसे कम वैल्यू की चीज आपने ले ली, ठीक है। तो इस टाइप से एडिक्वेट कंसिडरेशन और इनएडिक्वेट कंसिडरेशन यहाँ पर कंसिडर किए जाएंगे। अब यहाँ पर इमूवेबल प्रॉपर्टी के केस में लैंड और बिल्डिंग दोनों टाइप की प्रॉपर्टी कवर होती है, लेकिन इसमें एग्रीकल्चर लैंड नहीं आती है, ठीक है, क्योंकि एग्रीकल्चर लैंड जो है वो कैपिटल गेन में भी एग्जेम्प्ट होती है, इसलिए उसको स्पेशली इंक्लूड नहीं किया जाता है। इसकी जो डेफिनेशन है वो ट्रांसफर ऑफ प्रॉपर्टी एक्ट में भी दी गई है। Gift का मतलब है transfer of certain existing movable और immovable property made voluntary with without consideration. यहां पर बस केवल विदाउट कंसिडरेशन लिखा गया, by one person called donor to another person called donee, ठीक है। तो देने वाला है प्रॉपर्टी को या फिर जो भी Gift देने वाला है वो डोनर हो गया और रिसीवेबल जो भी पर्सन होगा रिसिपिएंट वो आपका डोनी हो गया। एंड एक्सेप्टेड बाय और ऑन बिहाफ ऑफ डोनी, तो एक्सेप्टेंस होना भी जरूरी है। उसके बाद Gift के टाइप्स जो मैंने आपको ऑलरेडी बता दिए हैं। मॉनेटरी Gifts में जैसे Money, cash, cheque, bank draft, उसके अलावा मूवेबल प्रॉपर्टी कवर हो गई, इमूवेबल प्रॉपर्टी में land, building, residential, commercial property included है।
मॉनेटरी Gift की अगर बात करें तो लिमिट जो है पचास हजार रुपए की है। Gift के केस में जो लिमिट स्पेसिफाइड की गई है वो फिफ्टी थाउजेंड की की गई है। तो अगर आप कोई मनी रिसीव्ड करते हैं, aggregate value of such sum received during the year exceed रुपए फिफ्टी थाउजेंड, पचास हजार रुपए से अगर आपने ज्यादा रिसीव किया तो जो भी वो मनी रिसीवर है, ठीक है, and the sum of money is received without consideration by an individual H U F, it will be charge to tax. तो ये आपकी टैक्सेबल इनकम बन जाएगी, अदर सोर्स में कवर होगी, ठीक है। जितने भी Gifts जो है वो चार्जेबल टू टैक्स होंगे अगर वैल्यू पचास हजार से ज्यादा है। इसी तरह से मूवेबल प्रॉपर्टी के केस में जहां पर मूवेबल प्रॉपर्टी बिना कंसिडरेशन के दी जा रही है तो उसकी फेयर मार्केट वैल्यू देखी जाएगी कि इसकी फेयर मार्केट वैल्यू क्या है। पचास हजार से ज्यादा होते ही वो जो है टैक्सेबल हो जाएगी। पचास हजार तक की वैल्यू जो है एग्जेम्प्ट है, उस पर कोई टैक्स नहीं लगेगा। अगर मूवेबल प्रॉपर्टी आपको विदाउट कंसिडरेशन दी जाती है तो पचास हजार की वैल्यू है, अगर विद कंसिडरेशन दी जा रही है तो भी फेयर मार्केट वैल्यू और जो देने वाली वैल्यू है उनका जो डिफरेंस है वो देखा जाएगा। तो जो डिफरेंस वाली वैल्यू है वो आपके जो है रिसिपिएंट के हैंड्स में टैक्सेबल होगी पचास हजार से ज्यादा वाली, ठीक है। पचास हजार तक की वैल्यू पे कोई टैक्स नहीं है। इसी तरह से इमूवेबल प्रॉपर्टी, इमूवेबल प्रॉपर्टी के केस में स्टैम्प ड्यूटी की वैल्यू देखी जाती है कि स्टैम्प ड्यूटी की वैल्यू कितनी है। तो पचास हजार से ज्यादा की अगर वैल्यू है, ठीक है, तो वो जो है टैक्सेबल हो जाएगी। पचास हजार तक की वैल्यू पे कोई टैक्स नहीं है, हालांकि पचास हजार की कोई भी प्रॉपर्टी नहीं होती है, तो इमूवेबल प्रॉपर्टी के केस में लिमिट को एक्सटेंड नहीं किया गया है, अभी भी ये लिमिट जो है पचास हजार की ही है। Immovable property with consideration, consideration का मतलब है इनएडिक्वेट कंसिडरेशन है, तो दोनों का जो डिफरेंस है वो पचास हजार से ज्यादा का है, तो इसीलिए वो जो है टैक्सेबिलिटी में कवर हो जाएगी। पचास हजार तक की वैल्यू यहाँ पर भी जो है नील है, स्टैम्प ड्यूटी जो है स्टैम्प ड्यूटी वैल्यू देखी जाएगी इमूवेबल प्रॉपर्टी के केस में। जो बर्डन है वो एसएससी के ऊपर है, जो रिसिपिएंट है उसके ऊपर है। सेक्शन 68 के प्रोविजंस लगते हैं स्ट्रिक्टली, तो रिसीवर जो भी रिसिपिएंट है उसके पास प्रॉपर डॉक्यूमेंटेशन होना जरूरी है और वो जो भी उनके पास Gift आता है उसको आईटीआर में भी दिखाना जरूरी होता है। तो आप जब आईटीआर फाइल करेंगे ड्यूरिंग द ईयर में अगर आपको कोई Gift मिला है उसको आपको डिक्लेयर करना जरूरी है। नेक्स्ट पॉइंट आता है वैलिड Gift के लिए सबसे इंपॉर्टेंट पार्ट है एक्सेप्टेंस। जो डोनी है वो एक्सेप्टेंस होना जरूरी है। डोनर और डोनी के बीच में अगर कोई gift deed है, ठीक है, और जो डोनर है या डोनी है इनमें से कोई भी अगर किसी की डेथ हो जाती है तो वॉइड माना जाएगा। इसी तरह से जो है Gift के लिए आपको gift deed बनाना जरूरी होता है कि आप जो है gift deed, एक बार अगर आपने Gift दे दिया और वो एक्सेप्ट हो गया तो उसको रिवोक नहीं किया जा सकता, मतलब उसको वापस नहीं लिया जा सकता है, ठीक है।
टैक्सेशन की अगर हम बात करें तो हमने ऑलरेडी मैंने आपको बता दिया पचास हजार से ज़्यादा की वैल्यू पे जो है जब आप कैश लें या प्रॉपर्टी में लें तो उस केस में जो है टैक्सेबिलिटी आ जाएगी। और section 56 subsection 2 clause 7 के अंडर में ये जो पचास हजार का Gift है ये जो है रेजिडेंट इसके साथ साथ एनओआर के केस पे भी एप्लीकेबल हो गया है। इसमें लेटेस्ट अमेंडमेंट आया हुआ है कि अगर एनओआर से, ठीक है, तो इसमें डीमिंग प्रोविजन अप्लाई होंगे सेक्शन 9 के कि अगर एनओआर, ठीक है, वो Gift रिसीव किया जाता है not ordinary resident से without consideration from a person resident in India will be taxable in India, ठीक है, in the hands of not ordinary resident. तो इस केस में जो है पहले क्या था, प्रोविजंस केवल रेजिडेंट को कवर करते थे, अब इसमें जो है not ordinary resident को भी कवर कर लिया गया है। सरकमस्टांसेस जो है वे कौन कौन से ऐसे केस है जहां पर Gift जो है वो टैक्सेबल नहीं है, ठीक है। तो Gift जो है section 56 सबसेक्शन 2 क्लोज 7 जो है ये इस टाइप के जो Gifts हैं इनको कवर नहीं करता है। इसका मतलब है यहाँ पर जो है लिमिट एप्लीकेबल नहीं होती है। फ्रॉम एनी Relative, ठीक है, अगर आप जो है Relative से Gift रिसीव करते हैं तो वहां पर जो है लिमिट काम नहीं करती है। On the occasion of marriage of the individual, marriage के केस में भी जो है अनलिमिटेड आप वैल्यू के Gift ले सकते हैं, वो मॉनेटरी हो, नॉन मॉनेटरी हो, मूवेबल हो, तो वो सारे के सारे जो Gifts हैं वो आप ले सकते हैं मैरिज के केस में। On the occasion of marriage में भी ये लिमिट जो है काम नहीं करती है, जो पचास हजार वाली लिमिट है। अंडर ए विल और बाई इनहेरिटेंस, अगर आपको विल में या इनहेरिटेंस में कोई प्रॉपर्टी मिलती है तो वो भी Gift में कवर नहीं होता है। In contemplation of the death of the payer और डोनर, ठीक है, तो उस केस में मैंने आपको पहले बताया था डोनर डोनी में किसमें डेथ हो जाती है तो ये कवर्ड ही नहीं होता है। फ्रॉम एनी लोकल अथॉरिटी, अगर लोकल अथॉरिटी से Gift मिला है तो वो Gift में कवर नहीं होगा, इसकी मतलब जो वैल्यूज है वो लिमिटेड होगी। From any fund, university, hospital etcetera referred to in section 1023C, ठीक है, तो इनसे मिलने वाले जो Gifts होते हैं वो टैक्सेबल नहीं है। फ्रॉम एनी ट्रस्ट और इंस्टीट्यूशन रजिस्टर्ड अंडर 12A 12AB, ठीक है, क्योंकि उसमें प्रोविजंस होते हैं वो सामने वाले पर्सन के हाथ में ही टैक्सेबिलिटी आ जाती है। By way of business organisation of cooperative banks, amalgamation, demerger of the company, ठीक है, तो ये ऐसे Gifts हैं जो कि आप इजीली विदाउट लिमिट जो है वो ट्रांजेक्ट कर सकते हैं। डेफिनेशन जो है Relative की जो डेफिनेशन है वो ऑलरेडी यहाँ पर स्पेसिफाइड है। Spouse, spouse of people mention below, ठीक है, ब्रदर और सिस्टर, ब्रदर और सिस्टर ऑफ स्पाउस, ब्रदर और सिस्टर और आइदर ऑफ his parents, ठीक है, तो यहाँ पर इस टाइप के कवर होते हैं, जैसे कि आपकी खुद के हस्बैंड वाइफ यहाँ पर कवर हो गए, ब्रदर या उनकी वाइफ और Brother in law, sister in law, यहाँ पर सब चीजें कवर्ड हैं, ठीक है। ब्रदर और sister of either of his parents, उनके जो पेरेंट्स हैं यानी कि father in law, mother in law भी यहाँ पर कवर्ड है। Any lineal ascendant and descendant सब कुछ यहाँ पर कवर्ड है। तो आप इस तरह से समझ सकते हैं Relative में ये सब चीजें इंक्लूड है। Spouse of the individuals, brother और sister of individuals, brother of sister of spouse of individuals, तो इसमें सब चीजें कवर्ड हैं। तो यानी कि यहाँ पर वाइड डेफिनेशन कवर हो जाती है, ठीक है। Sister in law, brother in law, father in law, mother in law और खुद के फादर, ब्रदर, मदर सबसे यहाँ पर ले सकते हैं। चिल्ड्रंस भी यहाँ पर कवर्ड है, लेकिन वो मेजर होना रिक्वायर्ड है, ठीक है। तो यहाँ पर सब टाइप के कवर्ड है, मदर फादर हर टाइप का रिलेशन यहाँ पर कवर्ड है। लेकिन यहाँ पर एक चीज आपको नोट करने वाली है, जहां पर Relative कवर्ड नहीं होते हैं तो उस केस में जो है वो लिमिट काम करती है जो कि पचास हजार वाली लिमिट है, ठीक है। यानी कि आप नॉन Relative से भी पचास हजार तक का ही Gift यहाँ पर ले सकते हैं, वो मूवेबल हो या इमूवेबल। और Relative की बात करें तो Relative की डेफिनेशन में कवर होना जरूरी है, तभी यहाँ पर जो है Relative के केस में कोई भी लिमिट काम नहीं करती है, यानी कि आप Relative से Gift ले सकते हैं। एक चीज का ध्यान रखिए, जब भी आप Gift ले रहे हो और ये एग्जाम्पशन क्लेम कर रहे हो तो आपको इसको आईटीआर में दिखाना है। इसके लिए प्रॉपर हर आईटीआर फॉर्म में जो है कॉलम होता है जहां पर आपको मिलने वाले Gifts को डिस्क्लोज करना होता है। तो ये था कंप्लीट video. इस video को शेयर भी कीजिएगा। इसकी जो फाइल है ये आपको टेलीग्राम चैनल से भी मिल जाएगी। ये जो फाइल मैं यहाँ पर आपको दिखा रहा हूँ ये मैं आपको शेयर कर दूंगा। इसी टाइप के काफी सारे वीडियोज मेरे यूट्यूब चैनल पर अवेलेबल हैं। Income Tax, जीएसटी के फाइलिंग, रजिस्ट्रेशन प्रोसेस और बेसिक अमेंडमेंट्स के video यहाँ पर अपलोडेड है। चैनल का जो पर्पज है फुल्ली एजुकेशनल है, तो आप चैनल को सब्सक्राइब करें या नहीं करें, video जरूर देखें। ये video देखने के लिए।